हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज मार्केट में बहुत ही भयंकर गिरावट आई है। क्या ये गिरावट जारी रहने वाली है? क्या सबके पोर्टफोलियो इसी तरह लाल ही रहेंगे या कुछ उम्मीद है मार्केट से? आप सबको पता है युद्ध की वजह से और इस तरह इंटरनेशनल जो खबरें आ रही हैं उन सब की वजह से ये सब चल रहा है। एंड आप सबको पता है युद्ध वगैरह की स्थिति, आप सबको पता है ओवरऑल ग्लोबल सेंटिमेंट्स की वजह से एंड ऑल ये सब मार्केट इस तरह ही हो रहा है। मगर क्या और ज़्यादा गिरावट आएगी? अगर आएगी तो कहाँ तक आएगी? इसमें निफ्टी banknifty इंडेक्सेस में क्या सीन रहने वाला है हमारा और भी क्या चीज़ें हो सकती हैं, इस बात का आपको दिखाना चाहती हूँ। देखिए ये तीन मिनट पे है banknifty और बहुत ही ज़्यादा मार्केट आज गिरा था। अगर मैं इसको बड़े टाइम फ्रेम पे आपको करके दिखाऊं, देखिए सबसे ज़रूरी बात जो मैं आपसे तीन दिनों से कहती आ रही हूँ कि मार्केट ने, ये देखिए ये जो कैंडल है, ये कैंडल जो अभी मैंने आपको, ये जो कैंडल है जो मैं बहुत टाइम से कहती आ रही हूँ, इसको मार्केट ने अभी तक नहीं निकाला है। आज भी मार्केट यहाँ तक आया मगर फिर इसने इस तरीके से डाउन ट्रेंड दिखा दिया। ओके, ये चीज़ आप देख पा रहे होंगे क्योंकि इसके बाद फिर क्या है, अप ट्रेंड की शुरुआत हो सकती है। इस वजह से मार्केट ने इसी लेवल से रिवर्सल लेके नीचे की तरफ का ट्रेंड दिखाया। और भी मैं आपसे ये बात कहती आ रही हूँ कि जब मार्केट इस लेवल को निकालेगा, ये लेवल कौन सा है, ये लेवल है 51847, ये मैंने कल प्रेडिक्शन वीडियो में भी बताया था, fifty four, fifty one eight four seven. जब मार्केट इस लेवल को निकालेगा तो आपको अच्छा गिरता हुआ दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं मार्केट इस लेवल के बाद कितना अच्छा यहाँ पे गिरता हुआ आपको दिखाई दिया है। तो अगर आपको कुछ भी इसमें समझ नहीं आ रहा था, ये जो ट्रैपिंग वैपिंग है, क्योंकि सुबह को जो मूवमेंट थी मार्केट ने वो कॉल साइड की दी थी, मैंने खुद कॉल साइड की ट्रेड ली थी पहले, तो उस ट्रैपिंग में ना फंसते हुए आप ये देख सकते हैं केवल कि भाई जब ये गिरेगा तो मैं ट्रेड ले लूँगा। ओके, ये वाली बात है। अब मार्केट ने ये जो लास्ट सपोर्ट है, इसी लास्ट सपोर्ट से आ, सपोर्ट ले रखी है। तो ज़रा सा चार्ट छोटा करके देखते हैं क्या सीन है इसमें। देखिए आपको मैं छोटा करके दिखा रही हूँ चार्ट, आपको सात तारीख में यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा मार्केट ने एक डब्लू बना रखा है और पूरा का पूरा प्राइस इसी सपोर्ट पे है, पूरा का पूरा प्राइस इसी सपोर्ट पे है। तो इसमें आप ज़रूर से ज़रूर ये बात ध्यान रखें कि अगर ये वाली कैंडल निकली, ओके, ये आ, कौन से लेवल पे है ये कैंडल, ये लेवल है पचास हज़ार सात सौ अट्ठाईस, पचास हज़ार सात सौ अट्ठाईस। अगर ये वाली कैंडल निकली तो आप ये समझने की कोशिश करें कि मार्केट जो है डब्लू बेस के एसएल ले सकता है। ये जो डब्लू मार्केट ने बना रखा है इसके डब्लू बेस के एसएल ले सकता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि मार्केट इस जो सपोर्ट एरिया पे बैठा है इस सपोर्ट एरिया से सपोर्ट लेता हुआ ऊपर चला जाए। ये बहुत अच्छा रहेगा अगर ऐसा मार्केट कर ले। अगर इस चार्ट को और छोटा करूँ मैं, देखिए अगर इस चार्ट को मैं थोड़ा सा और छोटा करूँ तो आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि देखिए ये वो जो ये वो डब्लू है जो इसकी मैंने अभी बात करी, आपको यहाँ पे भी सपोर्ट दिखाई दे रहा होगा, आपको यहाँ पे भी सपोर्ट दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे भी। तो ये भी मार्केट में क्या है देख लीजिए, या तो ये इस तरीके से डब्लू मान लीजिए आप, ओके, या आप जो है इसे ऐसे मान लीजिए कि ये ऐसे करके ऐसे करके ऐसे है। तो ये भी जो है प्राइस है फिलहाल डब्लू मिडल के सपोर्ट पे है, ये भी देख पा रहे हैं आप। तो इससे नीचे क्या है, इससे नीचे ये जो है, अगर इससे भी नीचे, मतलब कि जैसे मैंने तो यहाँ पे बोला था ना आपसे, अगर इससे भी नीचे सपोर्ट लाइन टूटती है तो प्राइस के यहाँ जाने की संभावना है। और ये क्या है, ये लेवल है four nine six nine seven, four nine six nine seven, okay, four nine six nine seven ये वो लेवल है। और, और इसमें मैं आपको और बताना चाहती हूँ कि देखिए इससे इसके बाद जो प्राइस है ना उसमें बहुत ही ज़्यादा आप इस बात की गंभीरता को समझें कि यहाँ पे बहुत डायरेक्ट मूव आई हुई है। तो अगर प्राइस ने ये जो लास्ट स्विंग यहाँ पे प्राइस ने ये डब्लू सा बना रखा है, ठीक है, और ये डब्लू मिडल पे प्राइस बैठा हुआ है, ये डब्लू मिडल पे सीधी लाइन आप खींचेंगे, प्राइस जो है डब्लू मिडल पे बैठा हुआ है, ये सपोर्ट प्राइस सपोर्ट इसने ले रखा है। मगर अगर इसने ये वाली स्विंग निकाली, ये वाली स्विंग किस लेवल पर है, ये वाली स्विंग है four eight eight three six, four eight eight three six, अगर ये स्विंग निकाली तो तो भाई बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है प्राइस के लिए। ओके, तो हम यही आ, कोशिश करते हैं, भगवान से यही मनाते हैं कि भाई प्राइस संभल जाए और ज़्यादा डाउन ना आए। जो अभी हमारा पहला डब्लू है ये वाला प्राइस इसके सपोर्ट पे मिडल पे ही ठहर जाए, हम यही कोशिश करते हैं। तो इसमें संभावना क्या हो सकती है, कल के लिए क्या प्रोडिक्शन हो सकती है, आपको कैसे मार्केट देखना चाहिए वो आपको बताने जा रही हूँ। और एक ज़बरदस्त ट्रेड भी आपको यहाँ पे मिलेगी अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो, इसलिए वीडियो में अंत तक ज़रूर से ज़रूर बने रहें। देखिए सबसे पहली बात तो मार्केट में यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट लेवल है, ये भी इसी लेवल पे है सपोर्ट में। तो अगर प्राइस आपको यहाँ पे आ, मतलब इस तरीके से नीचे आके यहाँ से सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देता है तो आप एक कॉल साइड की पोजीशन बना सकते हैं। ओके, तो इसमें आप ये देखेंगे कि अगर ये गिर रहा है, मतलब ऐसे करके डायरेक्ट गिर गया, तो आप ऐसे पोजीशन ना बना लें क्योंकि यहाँ पे भी इस तरीके से सीधी कैंडल गिरी है। अगर प्राइस यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैप करते हुए ऐसे करके गिर रहा है और फिर ये जो है इस लेवल पे आके सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे जो एसएल बनाए हैं इनको अब इस तरीके से उठ के लेगा। और दूसरी बात इसमें यह है कि इसमें सेलर्स कहाँ कहाँ हैं, देखिए इसमें सेलर्स एक तो यहाँ पे हैं, ओके, और इसमें सेलर्स देखिए यहाँ पे हैं ये, तो आपको इसमें ये ट्रेंड लाइन भी दिखाई दे रही होगी, ये देखिए इसमें ये ट्रेंड लाइन भी दिखाई दे रही होगी। तो ज़रूर से ज़रूर इसमें ये कोशिश करें कि ये जो सपोर्ट है मार्केट की ये ना टूटे, आप ये ज़रूर देखें।
ये देखिए ये जो सपोर्ट है five zero nine zero seven, five zero nine zero seven. देखिए ये जो सपोर्ट है ये सपोर्ट ना टूटे, आप इसमें इस बात का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। देखिए कल भी मार्केट में क्या था कि यहाँ पे डायरेक्ट मूव थी तो यहाँ पे मार्केट में एसएल नहीं थे, मगर मार्केट ने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना रखी थी। तो आप देख सकते हैं ट्रेंड लाइन के बिल्कुल टॉप मोस्ट को इसने टेस्ट किया, उसके बाद से मार्केट डाउनफॉल में चला गया। तो आज के मार्केट का परिदृश्य भी यही है कि मार्केट ने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है, ओके, यानी कि यहाँ पे सेलर्स मौजूद हैं। आपको बस इसमें ये देखने की ज़रूरत है कि क्या किसी भी लेवल का सेलर, जैसे कि अभी मैंने तीस यूनिट का आपको दिखाया कि इस लेवल पे मार्केट में सेलर है, इस लेवल पे मार्केट में सेलर है, किसी भी लेवल का सेलर क्या मार्केट ऊपर की तरफ निकालता है, यानी कि अगर यहाँ पे मार्केट आता है तो क्या मार्केट यहाँ से इस तरीके से रिवर्सल लेता है या फिर इसका ब्रेकआउट देता है। बस आपको ये देखना है अगर ये ब्रेकआउट दे रहा है या रिवर्सल ले रहा है, किसी भी सूरत में इस लेवल पे आप एक पुट की ट्रेड बना सकते हैं। ओके, आप इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि ये जो लेवल्स हैं जिस पे सेलर बैठे हैं, मैं आपको थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पे दिखा देती हूँ जिससे कि आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाए। देखिए जैसे कि ये लेवल है five one six seven four, five one six seven four और ये लेवल है five one nine six three, five one nine six three. आप इन लेवल्स को ज़रूर से ज़रूर देखें। अगर इन लेवल्स पे आपको फेक ब्रेकआउट दिखता है या रिवर्सल दिखता है तो आप एक पुट साइड की ट्रेड बना सकते हैं, क्योंकि देखिए ट्रेंड भी पुट का है। ओके, अनलेस एंड अनटिल ये कुछ जो है एसएल वेसल क्रिएट करके ऊपर की तरफ चलता है। और अब इसमें जो मैं आपसे लास्ट में कह रही थी कि एक ट्रेड आपको बताऊंगी, तो मैं आपको इसमें ये बताना चाहती हूँ कि देखिए अगर मार्केट अगर मार्केट इस तरीके से यहाँ पे कहीं फ्लैट ओपन हो रहा है और इस सपोर्ट लाइन का सपोर्ट ले रहा है और किसी भी सूरत में मार्केट ने ये कैंडल जो ये लेवल है यानी कि, और किसी भी सूरत में मार्केट ने ये जो लेवल है five one three one nine, five one three one nine, किसी भी सूरत में अगर मार्केट ने फाइव वन थ्री वन नाइन निकाला ऊपर की तरफ तो आपको इसमें अच्छे टारगेट्स दिखाई देंगे कॉल की तरफ। आप इसमें कॉल की साइड जा सकते हैं। मगर ये जो लेवल है फाइव वन थ्री वन नाइन जो ये लेवल है ये अच्छी मारूबूजू से कटना चाहिए। ये नहीं है जैसे ये छोटी मोटी इस तरह की, की कैंडल्स है ना, अनडिसाइसिव कैंडल्स, इनकी तरह नहीं, एक अच्छी मारूबूजू से ऊपर की तरफ कटना चाहिए। आप किसी छोटे टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं, ओके, और इस बात की पुष्टि कर सकते हैं कि ये लेवल ऊपर मारूबूजू से कटा या नहीं कटा, तो आप इसमें कॉल साइड की पोजीशन बना सकते हैं। और देखिए इसमें एक बात और है कि अगर मार्केट को यहाँ से बाउंस बैक करना है तो चूंकि इतनी बड़ी डायरेक्ट मूव यहाँ बैठी है, यहाँ बैठी है, तो मार्केट कल को ट्रैप ही करेगा। अगर आपको ये सूरत दिखाई दे रही है कि मार्केट गिर नहीं रहा है तो मैं तो आपसे यही कहूँगी कि आप ट्रेड ना करें। बहुत ही ज़्यादा आपके वैसे सेटअप दिखाई दे रहे हों जिस पे आपने बैक टेस्टेड काम कर रखा हो तो ही आप कोशिश करें, क्योंकि ये प्राइस डब्लू मिडल के आसपास ही है। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक गिरने की संभावना है। अगर इसे आ, क्या नाम है, अगर ये कॉल साइड जाता है, यहाँ से रिकवरी पॉसिबल है अगर इसमें, तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक के गिरने की, ये जो सपोर्ट लाइन है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक के गिरने की संभावना है। ओके, जैसा कि मैंने आपको बताया ये कैंडल जो है, ये जो doji कैंडल है, इसका आप ज़रूर ध्यान रखें, ये तोड़ेगी तो आपको डब्ल्यू बेस के एसएल मिल सकते हैं। ये मेरा परसेप्शन है और आप टेलीग्राम आके चेकआउट कर सकते हैं। बहुत अच्छी ट्रेड्स पकड़ी हैं हमने। तो यही था मेरा वीडियो, आशा है आपको प्रेडिक्शन पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। अगर पहली बार देख रहे हैं तो बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.